हेलो फ्रेंड्स, आज के वीडियो में बात करेंगे गैस water heater की, यानी gas geyser की। इस समय यदि आप gas geyser खरीदने की सोच रहे हैं या gas geyser का यूज करते हैं तो यह वीडियो आपको देखना बहुत जरूरी है। इस वीडियो में आप जानेंगे कि इस समय कौन सा gas geyser लेना चाहिए, किन स्थानों पर gas geyser यूज करना चाहिए और किन स्थानों पर gas geyser यूज नहीं करना चाहिए, और gas geyser यूज करने के साथ साथ हमें क्या-क्या सावधानियां रखनी होती हैं, सभी कुछ जानने के लिए नमस्कार दोस्तों, मैं आपका दोस्त अरविंद और आप देख रहे हैं अपना यूट्यूब चैनल microwave Nagal. और आपसे वही एक प्यारी सी रिक्वेस्ट कि यदि चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर दबा लेना। हम इसी प्रकार की इंफॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए लेकर आते रहते हैं। हमारे पास havells कंपनी का यह gas geyser जो आप देख रहे हैं, यह कंपनी का लेटेस्ट मॉडल है जो कंपनी ने अभी-अभी 5.5 लीटर में उतारा है। और इसको ओपन करके आपको दिखाते हैं कि इसके इंटरनल पार्ट की क्वालिटी कैसी है, क्या इसके पानी गर्म करने का प्रोसीजर है। यहां पर हम देख रहे हैं कि इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट दी गई है 7/10/2022 इसकी मैन्युफैक्चरिंग डेट है, यानी बिल्कुल लेटेस्ट अभी-अभी का मैन्युफैक्चरिंग किया हुआ यह प्रोडक्ट है। जो पहले इनका 6 लीटर में gas geyser आता था, उसके पाइप और इसके पाइप सेम है। gas geyser में कोई भी अंतर नहीं है। इससे पहले प्रोडक्ट में इनपुट वाटर के प्रेशर की यूजर को थोड़ी समस्या रहती थी। जैसे ही इनपुट वाटर का प्रेशर थोड़ा हल्का होता था तो geyser बंद रहता था। इस प्रोडक्ट में उस समस्या को दूर किया गया है। यह geyser के सेल की डब्बी है, दो सेल इसमें लग जाते हैं। बिल्कुल ही सिंपल सा इसका प्रोसीजर होता है। जैसे कि यह इनपुट पाइप है, यहां से वाटर आता है, तांबे का यह पाइप है और इस पाइप की अंदर एक कॉइल बनी हुई है। नीचे है बर्नर लगाया गया है। इसको खोलकर मैं आपको दिखाता हूं। यहां से गैस बाहर निकलती। जब इस बर्नर में गैस की फ्लेम ऑन होती है और पानी इन पाइपों में से अंदर से होकर गुजरता है तो पानी गर्म हो जाता है और गर्म पानी यहां से बाहर निकलता है जो हम यूज करते हैं। इसकी कॉइल को भी यदि मैं आपको दिखाऊं, जैसा कि आप देख रहे हैं कि रेडिएटर टाइप की यहाँ पर पत्तियां लगी हुई हैं। यह पत्तियां एल्युमिनियम की हैं, परंतु इनसे टच होते हुए यह कॉपर के पाइप इसमें घूम रहे हैं और जैसे ही नीचे गैस की फ्लेम जलती है तो यहाँ से पाइप गर्म हो जाता है और इसके अंदर का पानी भी गर्म हो जाता है। बाकी सेफ्टी के लिए कुछ सेंसर और कुछ स्विच इसमें दिए गए हैं, उनके बारे में भी मैं आपको बता देता हूं। दोस्तों वीडियो को पूरा जरूर देखना, क्योंकि मैं आपको बताऊंगा कि gas geyser कहां पर लगाना चाहिए और कहां पर लगाना नहीं चाहिए। जैसा कि इसमें हम देख रहे हैं कि यह एक रिले स्विच लगा हुआ है। इसका कार्य होता है, यदि किसी समय गैस की आवश्यकता नहीं है तो यह रिले स्विच गैस को रोकता है। एक यह सेंसर देख रहे हैं, यह आउटपुट के पानी के टेम्परेचर को सेंस करता है। यह ब्लैक कलर में जो देख रहे हैं यह सेंसर है, इनपुट के पाइप पर लगाया गया है। यदि इनपुट वाटर का प्रेशर कम है या टैंक में पानी समाप्त हो गया है तो यह सेंसर सेंस करता है कि पानी की सप्लाई बंद हो चुकी है तो गैस की फ्लेम बंद हो जाती है। और इन सभी का माइंड इस डब्बी में बंद है। इसके अंदर एक सर्किट होता है, प्रोग्राम आईसी होती है जो इस सभी को कंट्रोल करता है और इसको एक सील पैक डब्बी में बंद किया जाता है जिससे मॉइस्चर के कारण सर्किट जल्दी खराब न हो। यहाँ पर यह तीन पॉइंट दिए गए हैं। बर्नर से गैस निकलती है और इन पॉइंट में स्पार्क लगता है, स्पार्क के साथ ही गैस की लो जलने लगती है। यहाँ पर इसका ब्रांड नेम havells दिया गया है, मॉडल नंबर फ्लैग्रो 5.5 लीटर और यह यदि आप देख रहे होंगे तो 948 ग्राम प्रति घंटा, यानी एक घंटे में 948 ग्राम गैस इससे लगती है और एक मिनट में 5.5 लीटर पानी गर्म करता है तो एक घंटे में 330 लीटर पानी को यह गर्म कर सकता है। यानी मान सकते हैं कि 300 लीटर पानी गर्म करने में यह एक लीटर गैस का यूज करता है। तो आप स्वयं आइडिया लगा सकते हैं कि कितने लीटर प्रतिदिन पानी आपको गर्म करना है और कितनी गैस आपकी लगेगी। जैसा कि इसको ओपन करके हमने देखा तो havells कंपनी का फ्लैग्रो मॉडल 5.5 लीटर और इससे पहला फ्लैग्रो मॉडल 6 लीटर में कुछ भी अंतर नहीं है। पाइप का इनर और आउटर डायामीटर सेम है, सर्किट और सेंसर वगैरह भी सब कुछ सेम है। केवल इनपुट वाटर के प्रेशर को लेकर जो समस्याएं रहती थी उसको दूर किया गया है और रेट में भी 400-500 रुपये यह पुराने मॉडल से सस्ता है। तो यदि इस समय आप gas geyser लेने की सोच रहे हैं तो havells कंपनी का यह फ्लैग्रो 5.5 लीटर ले सकते हैं, बेहतर है, कोई समस्या किसी प्रकार की नहीं है। दो साल की कंपनी की वारंटी है और लगभग 6000 रुपये के आसपास इस समय इसका मार्केट प्राइस चल रहा है। लेकिन दोस्तों, एक gas geyser लगाने से पहले कुछ बातों पर ध्यान देना बहुत जरूरी है। यदि आपका बाथरूम छोटा है और उसमें क्रॉस वेंटिलेशन की सुविधा नहीं है तो आप अपने बाथरूम के अंदर gas geyser बिल्कुल भी न लगाएं। बाथरूम का आयतन 500 घन फीट या इससे अधिक होना चाहिए और उसमें क्रॉस वेंटिलेशन की सुविधा होनी चाहिए, तभी आप gas geyser को अपने बाथरूम में लगाएं, अन्यथा gas geyser को बाथरूम से बाहर लगाकर यूज कर सकते हैं। क्योंकि जिस समय इस geyser में गैस फ्लेम चालू होती है तो क्योंकि आप जानते हैं कि कोई भी लो जब जलती है तो उसको ऑक्सीजन की आवश्यकता पड़ती है, तो लो जलने के लिए यह बाथरूम की ऑक्सीजन को समाप्त कर देता है और कार्बन डाइऑक्साइड और कार्बन मोनोऑक्साइड जैसी गैसों को प्रोड्यूस करता है। और यदि ऐसी स्थिति पैदा हो जाए तो उस समय जो यूजर बाथरूम के अंदर होगा उसको घुटन महसूस होगी, बेहोशी इतनी तेजी से आएगी कि न तो गेट खोल सकता है और न ही geyser को बंद कर सकता है। और इस प्रकार के बहुत से हादसे gas geyser के साथ हुए हैं। कुछ लोगों का मानना यह होता है कि गैस सिलेंडर के कारण गैस बनती है तो गैस सिलेंडर को बाहर रख लेते हैं और geyser को अंदर लगा लेते हैं। गैस सिलेंडर से बिल्कुल कुछ भी नुकसान नहीं है। बेशक गैस सिलेंडर को आप बाथरूम के अंदर रख लें बेशक गैस सिलेंडर के ऊपर बैठकर ही आप नहा भी सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है। समस्या केवल gas geyser से आती है। तो यदि आपका बाथरूम gas geyser के लिए उपयुक्त नहीं है तो आप gas geyser को बाथरूम के बाहर ही लगाएं। जिन जगहों पर पानी बहुत गंदा है, कचरा आदि आता है, वहां पर gas geyser का यूज न करें, क्योंकि आप पाइप देख रहे हैं बहुत अधिक इनका डायामीटर नहीं होता और जब भी कभी पाइप के अंदर कोई कचरा फंस जाएगा उसी दिन आपका gas geyser खराब हो जाएगा। यदि पानी को उबालने के बाद ठंडा करने पर बर्तन के नीचे आपको कुछ सफ़ेद सफ़ेद मटेरियल दिखाई देता है तो ऐसी जगह भी gas geyser का यूज न करें, क्योंकि उस प्रकार की गंदगी जो पानी की इम्प्योरिटी होती है वह गर्म होकर पानी से अलग होकर इन पाइपों के अंदर जम जाती है और एक दो साल के बाद ही यह पाइप चोक हो जाते हैं और gas geyser खराब हो जाता है। और यदि इस प्रकार की समस्याएं नहीं हैं तो gas geyser electric geyser से कुछ बातों में अच्छा भी रहता है, जैसे किसी भी समय यदि पानी की आवश्यकता पड़ती है उसी समय हमको गर्म पानी इसमें मिल जाता है, हमें इलेक्ट्रिक के आने या जाने की इंतजार नहीं करना पड़ता। प्रोडक्ट का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, आप घर बैठे अमेजोन से भी इसको मंगा सकते हैं। और दोस्तों, इस प्रोडक्ट के संबंध में मेरे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताना, और वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो लाइक करके शेयर कर देना। चैनल को यदि अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन का बटन जरूर दबा लेना। वीडियो को अंत तक देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार दोस्तों।